Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं फिर से आपके लिए कुछ छोटी छोटी घरेलू उपाय लेकर आई हूँ। अगर आपको मेरे ये घरेलू उपाय अच्छे लगते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके सिर के बाल झड़ने लगे हैं तो उबले चावलों के पानी से सिर को धोए, इससे आपके बाल गिरना रुक जाएंगे। सुबह समय से ना उठने पर दिमाग कमज़ोर होने लगता है, तो फ्रेंड्स थोड़ा जल्दी उठा करें। नहाने के बाद काला नमक चख लिया करो, बुढ़ापा देरी से आएगा। रोज़ाना किशमिश खाने वाले इंसान को जल्दी से कोई बीमारी नहीं होती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखें, और ये सच में है क्योंकि मैंने खुद किए हुए हैं। रोटी खाने से पहले एक खजूर का दाना खा ले तो खाया पिया जल्दी हजम हो जाता है। एक बार इसको ट्राई करना ना भूलें, ट्राई ज़रूर करें। जो लोग दही का रोज़ाना सेवन करते हैं उन्हें कभी इन्फेक्शन नहीं होता। वैसे सभी बोलते हैं कि जुकाम में, खांसी में हमें दही नहीं खाना चाहिए, लेकिन दही खाना सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, तो इसलिए हमें दही खाना चाहिए। पुदीने की चटनी खाने से नींद कम आएगी। खाना खाने के तुरंत बाद सोना नहीं चाहिए, इससे खाना अच्छी तरह से हजम नहीं होता है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो इतने आलसी होते हैं कि खाना खाते के साथ तुरंत सो जाते हैं, लेकिन ये खराब बात है। कपड़ों का पीलापन दूर करना हो तो कपड़े पर नींबू का रस लगाकर कुछ देर छोड़ दे, दाग दूर हो जाएगा। नींबू का रस ज़्यादा निकालना हो तो पहले नींबू को दोनों हाथों से मसले और फिर उनको काट कर इस्तेमाल करें, इससे नींबू का रस ज़्यादा निकलेगा। खाली पेट जानबूझकर खांस लिया करें, इससे सीने की बलगम खुलकर आएगी और आपको सीने में कोई दिक्कत भी नहीं होगी। पानी ज़्यादा पिया करें, गुर्दे खराब नहीं होंगे। अगर आपका वज़न कम करना हो तो रोज़ाना पपीता खाएं, इससे काफ़ी फ़ायदा मिलता है और पपीता हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। खाने में ज़्यादा घी का सेवन करने से गले में इन्फेक्शन हो जाता है। जिन लोगों को शरीर में दर्द रहता हो वह ताल मखाने दूध में पकाकर खाए, इससे शरीर दर्द दूर हो जाता है।
अगर ज़्यादा वज़न बढ़ रहा हो तो कद्दू का जूस बनाकर पिए, वज़न कम होने लगेगा। अगर आपकी आँखों से पानी निकलता रहता है तो रोज़ाना सुरमा या काजल लगाए, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। सलाद का सेवन रोज़ाना करें, इससे आपका पेट बाहर नहीं आएगा। निहार मुंह शहद का सेवन करने से याददाश्त तेज होती है। रोज़ाना दूध का सेवन करने से चेहरे पर चमक आती है और हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं। जो रोज़ाना केला खाते हैं, ऐसे लोगों का वज़न बढ़ना शुरू हो जाता है। हरी और पीली शिमला मिर्च झुर्रियों को गायब करने के लिए फ़ायदेमंद होती है और हमारी सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद होती है। खांसी ना जा रही हो तो दूध में पताशे डालकर पिए, इससे खांसी में जल्दी आराम आता है। चेहरे पर खुश्की हो तो गुलाब का अर्क लगाए। कम सोने वाले इंसान को शुगर घेर लेती है। दालचीनी का सेवन करने से याददाश्त बेहतर होती है। कद्दू के बीजों का सेवन करने से बाल लंबे और मजबूत बनते हैं। गाय के दूध का सेवन करने से नाखून, आँखें और बाल खूबसूरत हो जाते हैं। नीम के पत्तों से नहाने से आप बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। चाय में चीनी की जगह थोड़ा सा गुड़ या देसी खांड मिलाकर पिए, इससे काफ़ी फ़ायदा मिलता है। बहुत गर्म चीज़ें खाने से दिल कमज़ोर होने लगता है। रोज़ाना सुबह निहार मुंह एक कली लहसुन की पानी के साथ सेवन करने से पेट संबंधित समस्या दूर हो जाती है। चेहरे पर रात को रोज़ाना कच्चा दूध लगाकर सोने से चेहरे की स्किन निखर जाती है। अगर अच्छे चावलों की पहचान करनी हो तो चावलों के दाने तवे पर गर्म करें। अगर थोड़ी देर में दाने पिघलना शुरू हो जाए तो ये अच्छे चावल नहीं होते हैं। अगर आपको थायराइड की दिक्कत हो तो रात रोज़ाना एक चम्मच सूखा धनिया एक गिलास पानी में भिगो दे और सुबह खाली पेट इसे छान कर पिए। रोज़ाना इसका सेवन करने से थायराइड में आराम मिलता है। बादाम के दो तीन दाने शहद के साथ सेवन करने से याददाश्त बढ़ती है और इससे काफ़ी फ़ायदा मिलता है। गुलाब के फूल चेहरे पर मलने से दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। दांतों पर नींबू का रस मलने से दांत मजबूत और साफ हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा ठंडे या बहुत ज़्यादा गर्म पानी से चेहरा ना धोएं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.